नमस्कार दोस्तों, the exam hacker channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग ट्रॉपिकल साइक्लोन के बारे में यहाँ पे स्टडी करेंगे। तो ट्रॉपिकल साइक्लोन के बारे में हम लोग क्या-क्या स्टडी करेंगे वो यहाँ पे देख लेते हैं। सबसे पहले देखेंगे ट्रॉपिकल साइक्लोन होती क्या है और कौन-कौन से कंडीशंस होते हैं जो ट्रॉपिकल साइक्लोन के फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं, वो हम लोग देखेंगे। फिर डिफरेंट जो नेम्स हैं अराउंड द वर्ल्ड, इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। फिर देखेंगे डेवलपमेंट स्टेजेस, यानी ट्रॉपिकल साइक्लोन फोर स्टेज में डेवलपमेंट होते हैं। पहला होता है ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस, डिप्रेशन, स्टॉर्म्स और मैच्योर्ड। ठीक है, तो चारों स्टेजेस को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। फिर लास्ट में दोस्तों ट्रॉपिकल साइक्लोन जब मैच्योर स्टेज में पहुंच जाती है तो उसकी कैरेक्टरिस्टिक को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों आज, आज के वीडियो में हम लोग ट्रॉपिकल साइक्लोन के आ, सब कुछ यहाँ पे डिटेल में स्टडी करेंगे जो यूपीएससी द्वारा पूछे जाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले दोस्तों ट्रॉपिकल साइक्लोन होती क्या है। तो ट्रॉपिकल साइक्लोन दोस्तों एक वेदर फिनोमेना है और वेदर फिनोमेना में आप देखेंगे डिस्ट्रक्टिव, डिस्ट्रक्टिव स्टॉर्म्स इससे जनरेट होते हैं ओशियन में। तो ट्रॉपिकल साइक्लोन का ओरिजिन होता है दोस्तों वो वार्म ओशियन में होता है। ऑलवेज, हमेशा ट्रॉपिकल साइक्लोन के ओरिजिन होगा वो ओशियन में ही होगा और ओशियन भी वार्म ओशियन होंगी, वहाँ पे ओरिजिनेट होगा। ठीक है, तो ट्रॉपिकल साइक्लोन वार्म ओशियन में ओरिजिनेट होती है और वहाँ पे जो लो प्रेशर एरिया होती है उसके अराउंड वो क्या करती है, मूव करती है। ठीक है, तो जो साइक्लोन होती है लो प्रेशर एरिया के अराउंड मूव करती है और जो मूवमेंट होता है वो फेरेल लॉ के हिसाब से आप देखोगे तो नदर्न हेमिस्फीयर में हमारा एंटी क्लॉकवाइज होता है। ठीक है, जैसे आप बे ऑफ बंगाल में देखोगे तो बे ऑफ बंगाल में जो भी ट्रॉपिकल साइक्लोन ओरिजिनेट होती है वो हमारा एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट करती है और सदर्न हेमिस्फीयर में जो ट्रॉपिकल साइक्लोन ओरिजिनेट होती है वो हमारा क्लॉकवाइज रोटेट करती है। ठीक है, तो जैसा कि आप नाम से पता है ट्रॉपिकल साइक्लोन, तो ट्रॉपिकल साइक्लोन हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच में ओरिजिनेट होती है और वो भी हमारा वार्म ओशियन में ओरिजिनेट होती है और उनका विंड्स का जो मूवमेंट होता है लो प्रेशर एरिया के अराउंड मूवमेंट होता है। तेरह दोस्तों यहाँ पे ट्रॉपिकल साइक्लोन के बारे में, तो ट्रॉपिकल साइक्लोन दोस्तों दो टाइप के होते हैं, एक नॉर्मल ट्रॉपिकल साइक्लोन, एक होती है super tropical cyclone. Normal tropical जो साइक्लोन होती है उसकी विंड्स की स्पीड आप देखोगे तो 119 किलोमीटर पर आवर के आ, हिसाब से होती है, यानी अप टू 119 किलोमीटर पर आवर होती है नॉर्मल साइक्लोन की विंड्स। लेकिन सुपर जो साइक्लोन होती है दोस्तों उसकी विंड्स आप देखोगे तो 220 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से भी ज़्यादा हो सकती है सुपर साइक्लोन का। और सुपर साइक्लोन आ, जनरली आप देखोगे दस साल में एक आध बार आएगा या दो बार आएगा, लेकिन नॉर्मल साइक्लोन आप देखोगे हर साल एक या दो बार नॉर्मल साइक्लोन आ जाता है। दोस्तों अभी रिसेंटली जो बे ऑफ बंगाल में सुपर साइक्लोन आया था उसका नाम था उम्फान, ठीक है, A M P H A N Amphan, ये सुपर साइक्लोन था जो बहुत साल बाद आया था बे ऑफ बंगाल में। तो दोस्तों ट्रॉपिकल साइक्लोन, इसके अलावा दोस्तों मल्टी हैजार्डस डिस्ट्रक्टिव स्टॉर्म्स हैं। मल्टी हैजार्डस का मतलब क्या है कि देखो इसकी विंड्स स्पीड बहुत ज़्यादा होती है और विंड्स की स्पीड से हमारा फिजिकल डैमेज होता है। फिजिकल डैमेज में आप देखोगे कि यहाँ पे वेजिटेशन का लॉस होता है और यहाँ पे घर, घर की या इकोनॉमी की जो वहाँ पे जो इंफ्रास्ट्रक्चर होते हैं उनकी लॉस होता है। इसके अलावा दोस्तों ट्रॉपिकल साइक्लोन बहुत ज़्यादा इंटेंस रेनफॉल क्रिएट करते हैं बहुत ही शॉर्ट ड्यूरेशन में। तो इंटेंस रेनफॉल बहुत ज़्यादा होता है, उसकी वजह से यहाँ पे फ्लडिंग होती है। तो सबसे पहले विंड्स की वजह से फिजिकल डैमेज होता है, उसके बाद हमारा फ्लडिंग होती है इंटेंस रेनफॉल होने के बाद। उसके अलावा आप देखोगे तो ओशियन में जो वेव क्रिएट होता है, यानी बहुत लार्ज वेव क्रिएट होते हैं उसके डिस्ट्रक्टिव स्टॉर्म से। तो ट्रॉपिकल साइक्लोन क्या है, मल्टी हैजार्डस साइक्लोन है जो विंड से हमारा फिजिकल डैमेज होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर के डैमेज होता है, फ्लड से भी जान मान की हानि होती है। इसके अलावा ओशियन में स्टॉर्म्स पैदा करते हैं, बड़े-बड़े वेव पैदा करते हैं, ठीक है। तो हमारा ट्रॉपिकल साइक्लोन का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन हो गया। अब इसको देख लेते हैं दोस्तों कि अगला हम लोग आ, देखो condition of formation of tropical cyclone. जैसा कि दोस्तों tropical cyclone tropic of Cancer और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच में यानी ट्रॉपिकल एरिया में फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो इसके अलावा भी आप देखोगे इक्वेटर के पास हमारा ट्रॉपिकल साइक्लोन का फॉर्मेशन नहीं होता है। तो देख लेते हैं क्या-क्या कंडीशंस होते हैं जो सूटेबल होंगे तभी ट्रॉपिकल साइक्लोन का फॉर्मेशन होगा। तो सबसे पहला जो कंडीशन है दोस्तों, लार्ज सी सरफेस होना चाहिए, यानी ट्रॉपिकल साइक्लोन के फॉर्मेशन के लिए हमेशा सी सरफेस होना चाहिए, वो भी लार्ज, लार्ज एरिया में, ठीक है। यहाँ पे कंटिनेंट पे ट्रॉपिकल साइक्लोन का फॉर्मेशन नहीं होता है, हमेशा सी में होता है, वो भी लार्ज सी सरफेस में। और जिनकी टेम्परेचर होनी चाहिए वो सफिशिएंट लार्जर ड्यूरेशन के लिए 27 डिग्री सेंटीग्रेड से भी ज़्यादा होनी चाहिए, यानी कि ऐसा, अ, सी सरफेस जिनकी टेम्परेचर 27 डिग्री से ज़्यादा है, थोड़ा सा ज़्यादा ड्यूरेशन के लिए, ऐसा नहीं कि एक दो दिन के लिए, हो सकता है 15-20 दिन के लिए 27 डिग्री से ज़्यादा वहाँ पे टेम्परेचर है, तो वहाँ पे ट्रॉपिकल साइक्लोन का फॉर्मेशन हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों कोरियोलिस फोर्स का प्रेजेंस होना चाहिए। देखो इसीलिए यहाँ पे इक्वेटर पे आपको ट्रॉपिकल साइक्लोन का फॉर्मेशन नहीं देखने मिलेगा। 5 डिग्री नॉर्थ और 5 डिग्री साउथ के बीच में ट्रॉपिकल साइक्लोन का फॉर्मेशन नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे कोरियोलिस फोर्स जनरली जीरो के बराबर होता है। तो जहाँ पे कोरियोलिस फोर्स जीरो होंगे वहाँ पे ट्रॉपिकल साइक्लोन का फॉर्मेशन नहीं होगा। इसलिए आपको फाइव डिग्री नॉर्थ से ट्वेंटी फोर डिग्री नॉर्थ के बीच में होगा तो ट्रॉपिकल साइक्लोन का फॉर्मेशन, क्योंकि यहाँ पे कोरियलिस फोर्स होगा, या फाइव डिग्री साउथ और ट्वेंटी फोर डिग्री साउथ के अराउंड होगा ट्रॉपिकल साइक्लोन का फॉर्मेशन। ठीक है, तो इक्वेटर के पास या डोल्डर्म के पास कोरियल ट्रॉपिकल साइक्लोन का फॉर्मेशन नहीं होता है। ठीक है, फिर देखो वर्टिकल जो विंड्स होती है उनकी स्मॉल वेरिएशन होती है, यानी कि वर्टिकल जो यहाँ पे एसेंडिंग विंड्स होंगी उसकी जो वेरिएशन होगी वो हमारा बहुत ही विंड की स्पीड की स्मॉल वेरिएशन होगी, यानी बहुत ही तेज़ से विंड्स का अपलिफ्टेड नहीं होगा, ये स्लो मोशन में होगा। ठीक है, इससे क्या होती है कि यहाँ पे क्लाउड का फॉर्मेशन अच्छे से होता है, कंडेंसेशन अच्छे से होता है। तो यहाँ पे small variation of vertical wind की स्पीड होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा वेरिएशन नहीं होनी चाहिए, ये भी एक कंडीशन है। फिर देखो pre existing weak low pressure area होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि जहाँ पे हमेशा हाई प्रेशर एरिया रहता है और कभी-कभी वहाँ पे 27 डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर हो गए तो वहाँ पे ट्रॉपिकल साइक्लोन का फॉर्मेशन होगा, ऐसा नहीं होता है। वहाँ पे pre existing weak low pressure area होनी चाहिए। इसलिए आप देखोगे सदर्न अटलांटिक ओशियन में वहाँ पे pre existing weak low pressure area नहीं है, इसलिए सदर्न अटलांटिक ओशियन में आपको ट्रॉपिकल साइक्लोन का फॉर्मेशन नहीं होता है, क्योंकि वहाँ पे आप देखोगे तो कोल्ड जो ओशियन करंट है वहाँ फ्लो होती है, इसलिए कभी-कभी वहाँ पे यदि मान लो 27 डिग्री से ज़्यादा भी सेंटीग्रेड टेम्परेचर हो जाती है फिर भी वहाँ ट्रॉपिकल साइक्लोन का फॉर्मेशन नहीं होता है, क्योंकि वहाँ पे प्री एग्जिस्टिंग वहाँ पे क्या है कि हाई प्रेशर एरिया होती है। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों जो कंडीशन है वो अपर डाइवर्जेंस होनी चाहिए, यानी कि मान लो सरफेस से एयर जो अपलिफ्ट हो रही है ऊपर जाके ये डाइवर्ट हो, ठीक है, डाइवर्जेंस से हो, ये ट्रोपोपॉज से नीचे ही यहाँ पे डाइवर्जेंस होनी चाहिए, ये इसका भी एक कंडीशन है। ये जनरली I T C Z जो एरिया होती है वहाँ पे आप देखोगे तो एयर का अपलिफ्टमेंट होता है, कन्वेक्शन सेल फॉर्मेशन होता है और ऊपर जाके यहाँ पे एयर का डाइवर्जेंस होता है। तो ये भी एक कंडीशन होनी चाहिए, तब हमारा ट्रॉपिकल साइक्लोन का फॉर्मेशन होगा। तो एक बार देख लेते हैं, हमारा ट्रॉपिकल साइक्लोन का फॉर्मेशन ऑलवेज हमारा सी में होता है, वो भी सी जहाँ पे लार्ज सी सरफेस एरिया होंगे और उनकी जो टेम्परेचर होंगी सफिशिएंट लार्जर ड्यूरेशन के लिए 27 डिग्री से सेंटीग्रेड से ज़्यादा होनी चाहिए। कोरियलिस फोर्स प्रेजेंस होनी चाहिए, यानी डोल्ड्रम एरिया पे हमारा ट्रॉपिकल साइक्लोन का फॉर्मेशन नहीं होता है, वहाँ पे हाई टेम्परेचर होने के बावजूद भी कोरियलिस फोर्स नहीं होती, इसलिए ट्रॉपिकल साइक्लोन का फॉर्मेशन नहीं होता है डोल्ड्रम एरिया या इक्वेटोरियल एरिया में। फिर जो वर्टिकल विंड्स होती हैं दोस्तों, एसेंडिंग जो विंड्स होती है उनकी विंड की स्पीड में स्मॉल वेरिएशन होनी चाहिए, ऐसा नहीं बहुत तेज़ी से ऊपर विंड्स उठ रहा है, ठीक है, स्मॉल वेरिएशन होनी चाहिए। इसके अलावा pre existing weak low pressure area होनी चाहिए, यानी कि जहाँ पे हाई प्रेशर एरिया जनरली होती है वहाँ पे आपको ट्रॉपिकल साइक्लोन का फॉर्मेशन नहीं होती है, इसलिए आपका सदर्न जो अटलांटिक ओशियन में वहाँ पे ट्रॉपिकल साइक्लोन का फॉर्मेशन नहीं होती है। फिर अपर डाइवर्जेंस होनी चाहिए सी एरिया में, यानी कि जहाँ पे एसेंडिंग जो एयर हो रहे हैं ऊपर जाके आपको यहाँ पे डाइवर्जेंस होना चाहिए, यानी कि जो एयर है वो दूसरी तरफ मूव करनी चाहिए, ठीक है, डाइवर्जेंस होनी चाहिए। तो जनरली आईटीसीजेड एरिया के अराउंड हमारा ट्रॉपिकल साइक्लोन का फॉर्मेशन होता है। तेरह दोस्तों condition for formation of tropical cyclone. अब अगला देख लेते हैं यहाँ पे कि डिफरेंट जो सॉरी हाँ डिफरेंट जो नेम है, यानी ट्रॉपिकल साइक्लोन, साइक्लोन जनरली सब जगह नेम नहीं है ट्रॉपिकल साइक्लोन का। आप देखोगे यहाँ पे चाइना साइड, चाइना और जापान साइड आप देखोगे सी में यहाँ पे, तो इसको बोलते हैं टाइफून बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो ट्रॉपिकल साइक्लोन ओरिजिन होता है चाइना या जापान की सी में, उसको टाइफून बोलेंगे। और जनरली इंडियन ओशियन में, यहाँ पे इंडियन ओशियन है, अरेबियन सी और आ, यहाँ पे बे ऑफ बंगाल में जो ओरिजिन होता है साइक्लोन, उसको बोलते हैं साइक्लोन, यहाँ पे साइक्लोन बोलते हैं। और ऑस्ट्रेलियन साइड यहाँ पे देखोगे यहाँ पे ओरिजिनेट होती है तो उसको बोलते हैं विली बिली, ठीक है। विली बिली ऑस्ट्रेलियन के कोस्ट में जो ट्रॉपिकल साइक्लोन ओरिजिनेट होते हैं तो वहाँ का नाम है लोकल नेम विली बिली। फिर देखो हरिकेन हमारा जो नदर्न अटलांटिक ओशियन है वहाँ पे हरिकेन बोलते हैं। यहाँ पे जो अमेरिका के अराउंड आप देखोगे तो यहाँ पे हरिकेन बोलते हैं, ठीक है। तो पैसिफिक ओशियन में यानी ईस्टर्न पैसिफिक ओशियन में टाइफून बोलते हैं, ऑस्ट्रेलिया के साथ विली विली बोलते हैं, इंडियन ओशियन में जब ओरिजिनल होती है उसको साइक्लोन बोलते हैं, अटलांटिक ओशियन में जो ओरिजिनल होती है उसको हरिकेन बोलते हैं। तो ये हमारा डिफरेंट नेम है ट्रॉपिकल साइक्लोन का। अब देख ले दोस्तों अगला जो टॉपिक है, अब देख लेते हैं डेवलपमेंट ऑफ ट्रॉपिकल साइक्लोन। अभी हम लोग कंडीशन देखें कि कंडीशन कौन कौन से सूटेबल होती है ट्रॉपिकल साइक्लोन के डेवलपमेंट के लिए। अब देख लेते हैं कितने स्टेज में डेवलपमेंट होती है ट्रॉपिकल साइक्लोन का। तो ट्रॉपिकल साइक्लोन जनरली चार स्टेज में डेवलपमेंट होती है। पहला होता है tropical disturbance, tropical depression, tropical storms, tropical cyclone development, यानी कि यहाँ पे मैच्योर स्टेज। दोस्तों आप न्यूज में आप सुनते रहोगे कि बे ऑफ बंगाल में यहाँ पे ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस पैदा हो रहा है, फिर कुछ दिन बाद आप सुनोगे कि बे ऑफ बंगाल में ट्रॉपिकल डिप्रेशन पैदा हो रहा है, फिर आप कुछ दिन बाद सुनोगे ट्रॉपिकल स्टॉर्म्स पैदा हो रहे हैं, और बाद में आप सुनोगे कि साइक्लोन आने वाली है बे ऑफ बंगाल से। तो दोस्तों ये डिफरेंट डेवलपमेंट स्टेजेज होते हैं। तो पहला देख लेते हैं ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस का क्या मतलब है। देखो डिस्टर्बेंस का मतलब है जो वहाँ पे जो एटमॉस्फेरिक जो कंडीशन है वो डिस्टर्ब हो रही है, पहले से चेंज हो रही है। तो मान लो बे ऑफ बंगाल में ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस का क्या मतलब होगा। देखो बे ऑफ बंगाल में जनरली जो साइक्लोन आती है वो अप्रैल टू जून आती है। क्यों? क्योंकि अप्रैल टू जून जो सन की rays vertical Bay of Bengal में पड़ती है और आईटीसीजेड भी वहाँ पे प्रेजेंट होता है, तो वहाँ की जो एटमॉस्फेरिक कंडीशन होती है वो हमारा लो प्रेशर बेल्ट क्रिएट हो जाता है। और इसके अलावा वहाँ पे देखोगे सर्विस टेम्परेचर जो होती है ओशियन की वो 27 डिग्री से ज़्यादा होती है लार्ज ड्यूरेशन के लिए। तो वहाँ पे क्या होती है, जब देखो जब सी का टेम्परेचर ज़्यादा होगा और जो हीटिंग होगी वो ज़्यादा होगी, तो वहाँ पे जो आ, जो सी का सी का जो वाटर है वो क्या होंगे, इवोपरेट होंगे। देखो इवोपरेट होंगे तो ऊपर उठेंगी, एसेंडिंग होगा, एसेंडिंग हुआ तो यहाँ पे क्लाउड का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। तो क्लाउड का फॉर्मेशन होता है और क्लाउड के फॉर्मेशन में कंडेंसेशन होते हैं। तो कंडेंसेशन होने से क्या होते हैं, क्लाउड तो फॉर्मेशन हो जाता है लेकिन हीट रिलीज हो जाती है। अब देखो हीट रिलीज होगी क्लाउड के फॉर्मेशन में तो हीट कहाँ पे जाएगी, एटमॉस्फेयर में रहेगी। एटमॉस्फेयर में रहेंगे तो हमारा एयर में हीट ज़्यादा हो जाएगा तो क्या रहेगा, वो एसेंड करेगा, वो और ऊपर उठेगा, और ऊपर उठेगा तो अपने साथ जो बादल होंगे, क्लाउड होंगे, उसको भी ऊपर उठाएगा, ठीक है। तो ये ऊपर उठाता रहता है, बादल को ऊपर उठाता रहता है, क्लाउड का फॉर्मेशन होते रहते हैं, ठीक है। तो ये प्रोसेस रिपीट होता है कुछ दिनों के लिए। तो हमारा इवोपरेशन हुआ, क्लाउड का फॉर्मेशन हुए और हीट, लेटेंट हीट आप जनरेट हुआ और एटमॉस्फेयर में पहुंच गए। फिर हमारा अपलिफ्टमेंट हुआ क्लाउड का, तो क्लाउड क्या हुआ, क्लाउड का एक कॉलम क्रिएट होता गया और क्लाउड का कॉलम ये बहुत ज़्यादा लार्ज एरिया में क्रिएट हो जाता है, क्लाउड बनते जाते हैं और अप टू ट्रोपोपॉज तक क्लाउड बनते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा लार्ज क्लाउड बनते हैं। तो इसको बोलते हैं ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस। तो इस कंडीशन को ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस बोलेंगे। फिर देखो ट्रॉपिकल डिप्रेशन, उसके सेकेंड स्टेप है ट्रॉपिकल डिप्रेशन। जब हमारा ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस, डिस्टर्बेंस हो गया तो वहाँ पर डिप्रेशन पैदा हो जाता है। डिप्रेशन का मतलब है, देखो अभी क्लाउड ऊपर को फॉर्मेशन हो रहा था, फॉर्मेशन होने से क्या होंगे कि ऊपर हमारा क्लाउड क्या होता है कि कूलिंग होता है। कूलिंग होने से यहाँ पे हमारा हाई प्रेशर जनरेट हो जाएगा ऊपर, यानी ट्रोपोपॉज के आसपास हाई प्रेशर जनरेट हो जाएगा क्योंकि वहाँ पे हमारा हीट रहेगी नहीं, और नीचे हमारा लो प्रेशर जनरेट हो जाएगा। अब देखो ये हमारा ट्रोपोपॉज है और ये हमारा सरफेस है। यहाँ से एयर ऊपर उठी, कंडेंस हुआ, यहाँ पे कूलिंग हुई, हीट रिलीज होगा, तो यहाँ पे हाई प्रेशर जनरेट हो जाएगा और यहाँ पे लो प्रेशर होगा क्योंकि यहाँ पे हीटिंग हो रही है। देखो हाई प्रेशर होगा तो हाई प्रेशर से इधर हमारा, क्योंकि अदर जो एरिया होंगी, अदर एरिया होंगे यहाँ पे तो लो प्रेशर होगा, तो हमेशा जो विंड्स होती है हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर यहाँ पे फैलती है। तो देखो यहाँ से विंड्स का डाइवर्जन होने लगेगा, हाई प्रेशर से लो प्रेशर, तो विंड्स इधर डाइवर्ज होने लगेंगे। तो इस कंडीशन में हमारा क्लाउड का फॉर्मेशन होगा, क्लाउड ऊपर जाएगा और विंड्स यहाँ पे डाइवर्ज होने लगेंगे। तो यहाँ पे डाइवर्ज जब होने लगी तो वहाँ पे डिप्रेशन यहाँ बनने लगा। इस कंडीशन को बोलते हैं ट्रॉपिकल डिस्टर्बेंस। लो प्रेशर हुआ, हाई प्रेशर हुआ, एयर का डाइवर्जेंट होने लगा, तो यहाँ पे क्या होंगी कि लो ट्रॉपिकल डिप्रेशन यहाँ पे पैदा होने लगेगा। तो इस कंडीशन को ट्रॉपिकल डिप्रेशन बोलते हैं। ये कंडीशन हमारा ये जल्दी जल्दी स्पीड अप होने लगता है। फिर ट्रॉपिकल स्टॉर्म्स तब पैदा होंगे जब देखो ये डाइवर्जेंट एयर आके यहाँ पे यहाँ पे डिसेंड करेगी, फिर ये लो प्रेशर एरिया में आ जाएगा, यहाँ से हाई प्रेशर एरिया होगा, लो प्रेशर एरिया में आएगा, ये सर्कुलर मोशन होने लगेगी, ठीक है। तो देखो यहाँ पे जो I T C Z है या जहाँ वार्म एसिन है, एयर ऊपर उठती, उठती है, डाइवर्जेंट होता है, फिर यहाँ पे एसेंड होती है और डिसेंड होती है, फिर यहाँ पे सर्कुलर मोशन होने लगता है। तो यहाँ पे ट्रॉपिकल स्टॉर्म थर्ड स्टेट में होने लगते हैं और यहाँ पे आई का फॉर्मेशन जो है ट्रॉपिकल स्टॉर्म के आई का फॉर्मेशन होने लगता है, ठीक है। तो ट्रॉपिकल डिप्रेशन में क्या होती है, यहाँ पे एयर का डाइवर्जेंट होता है अपर लेयर में, ट्रॉपिकल स्टॉर्म में आई का फॉर्मेशन होता है और यहाँ पे विंड्स सर्कुलर का मोशन होने लगता है, ठीक है। विंड्स का सर्कुलर मोशन होता है ट्रॉपिकल स्टॉर्म्स में। और लास्ट में दोस्तों ट्रॉपिकल साइक्लोन का डेवलपमेंट हो जाता है जब विंड्स का सर्कुलर मोशन होने लगता है और विंड स्पीड अप पकड़ लेता है। जैसे नॉर्मल साइक्लोन 119 किलोमीटर की रफ्तार से बढ़-, बढ़ने लगेगी और जो सुपर साइक्लोन होंगी उससे भी ज़्यादा 220 किलोमीटर के आसपास बढ़ने लगी। तो हमारा लास्ट स्टेज में मैच्योर ट्रॉपिकल साइक्लोन का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तेरह दोस्तों हमारा ट्रॉपिकल साइक्लोन का डेवलपमेंट जब मैच्योर स्टेज में आ जाएगी तो उस समय क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक होंगे, ठीक है। अभी हम लोग देखिए डेवलपमेंट स्टेज में चार डेवलपमेंट स्टेज में ट्रॉपिकल साइक्लोन का होता है। फिर देखो कैरेक्टरिस्टिक क्या होगी, जब हमारा मैच्योर स्टेज में पहुंच जाएगा तो देखो जहां से एयर एसेंड हो रही है वहां पे आई का फॉर्मेशन होगा, तो ये हमारा आई होंगे, ठीक है। और एसेंडिंग एयर जो होंगे ऊपर आके डाइवर्ज करेगी, तो देखो ये हमारा आई वाल हो जाएगा। जहाँ पे आ, एयर एसेंड हो रही है तो ये हमारा आई वाल हो गया, यहाँ से एयर ऊपर उठ रही है और इधर आके डाइवर्ज हो रही है, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ आके फिर डिसेंड होंगी और कुछ यहाँ पे लो प्रेशर होगा, यहाँ पे हाई प्रेशर होगा। तो देखो एक मिनट थोड़ा देख लेते हैं, ये हमारा एयर का एसेंडिंग हो रहा है, ये हमारा आई क्रिएट हो गया, यहाँ पे लो प्रेशर है और ऊपर हमारा हाई प्रेशर है, जैसा हम लोग देखे थे डिस्टर्बेंस डिप्रेशन में। अब एयर का डाइवर्जेंट इधर हो रहा है, ठीक इधर आ रहा है, यहाँ पे लो प्रेशर एरिया आई में वहाँ पे डिसेंडिंग भी एयर का होगा और यहाँ पे जो डाइवर्ज हुए वो डिसेंड होंगे और फिर यहाँ पे आएंगे, ये सर्कुलर मोशन होने लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आई वॉल का फॉर्मेशन होता है, ये हमारा आई होता है मैच्योर स्टेज में। और जो डायमीटर होते हैं यानी कि सर्कुलर मोशन का डायमीटर यहाँ पे एक सौ, डेढ़ सौ से ढाई सौ किलोमीटर की ये हमारा डायमीटर होते हैं। लेकिन स्टॉर्म्स का डायमीटर, ठीक है, यहाँ पे भी स्टॉर्म जनरेट होंगे, पूरा स्टॉर्म का डायमीटर आप देखोगे तो 600 से 1200 किलोमीटर के आसपास में अफेक्टेड होता है जब हमारा मैच्योर स्टेज में ट्रॉपिकल साइक्लोन आ जाता है, ठीक है। तो विंड की जो सर्कुलर मोशन होती है उसका जो डायमीटर होता है 150 से 250 किलोमीटर होता है, लेकिन पूरा स्टॉर्म की जो डायमीटर होता है वो 600 से 1200 किलोमीटर हो सकता है। तो हमारा आई का फॉर्मेशन होता है, आई वॉल का फॉर्मेशन होता है, आई वॉल में हमारा एयर का असेंडिंग होता है और आई में हमारा लो प्रेशर होता है तो वहाँ पे एयर का डिसेंडिंग भी होता है, ठीक है। तो ट्रॉपिकल साइक्लोन मूव करती है जनरली 300 से 500 किलोमीटर पर डे, यानी एक डे में मान लो यहाँ पे ट्रॉपिकल साइक्लोन हुआ तो 300 किलोमीटर या से 500 किलोमीटर एक दिन में यहाँ पे मूव करेगी, ठीक है। और जब ये विंड्स की स्पीड आप देखोगे 100 किलोमीटर से 300 किलोमीटर के बीच में वेरी करते हैं। और जब ये मूव करते करते लैंड पे आते हैं, जब ये लैंड पे आते हैं तो क्या होता है कि हमारा वहाँ पे वीक होने लगता है ट्रॉपिकल साइक्लोन, क्योंकि अभी हम लोग देखे थे ट्रॉपिकल साइक्लोन का जो एनर्जी मिलता है लेटेंट हीट ऑफ एवेपोरेशन से मिलता है, मॉइस्चर से मिलता है। अब हमारा सी से कनेक्शन कट जाएगा, मॉइस्चर आना बंद हो जाएगा ट्रॉपिकल साइक्लोन में, तो लैंड में जैसे ही हीट करेगी तो उसको मॉइस्चर मिलना बंद हो जाएगा, और मॉइस्चर मिलना जब बंद हो जाएगा तो क्या होंगे, वो वीक हो जाएगा, कमज़ोर हो जाएगा और धीमे धीमे स्टॉर्म्स खत्म हो जाएगा। तो जो एनर्जी मिलती है ट्रॉपिकल साइक्लोन को वो मॉइस्चर से मिलती है, इवेपोरेशन से मिलती है, सी से मिलती है। जैसे लैंड पे ये पहुंचता है और वो कमज़ोर हो जाता है और बाद में ट्रॉपिकल साइक्लोन खत्म हो जाता है। ठीक है, तेरह दोस्तों कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ट्रॉपिकल साइक्लोन। तो आज के इस वीडियो में हम लोग दोस्तों काफ़ी कुछ डिस्कस किए कि साइक्लोन की कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है, डेवलपमेंट स्टेजेस देखे जो एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं कि कितने स्टेज में डेवलपमेंट होते हैं, और डिफरेंट नेम भी हम लोग देख लिए। इसके अलावा कंडीशन ऑफ फॉर्मेशन देख लिए, ओरिजिन देखे, tropical cyclone multi hazardous cyclone है उसको भी हम लोग देख लिए। तो आज के इस वीडियो में हम लोग दोस्तों ट्रॉपिकल साइक्लोन के बारे में सब कुछ डिस्कस किए। तो आई होप दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। यदि कोई सजेस्ट करना चाहते हैं वो भी हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.